शोधकर्ताओं ने एक खोई नदी का प्रमाण पाया है जो एक सौ बहत्तर हजार साल पहले बीकानेर के पास केंद्रीय थार रेगिस्तान के माध्यम से बहती थी। यह नदी मानव आबादी के लिए एक जीवन रेखा हो सकती थी, जो उन्हें इस क्षेत्र में निवास करने में सक्षम बनाती थी। इसके बारे में यह निष्कर्ष केंद्रीय थार रेगिस्तान में नल क्वारी में नदी गतिविधि के सबसे पुराने सीधे दिनांकित चरण का प्रतिनिधित्व करते हैं। अध्ययन से संकेत मिलता है कि पाषाण युग की आबादी आज की तुलना में एक अलग थार रेगिस्तान परिदृश्य में रहती थी। यह साक्ष्य एक सौ बहत्तर हजार साल पहले की गतिविधि के चरणों में बहने वाली एक नदी को दर्शाता है। यह बीकानेर, राजस्थान के निकटतम बहने वाली आधुनिक नदी से 200 किलोमीटर दूर है। ये निष्कर्ष थार रेगिस्तान के साथ साथ घग्गर हकरा नदी के सूखने के दौरान आधुनिक नदी जलमार्ग में गतिविधि के लिए साक्ष्य का अनुमान लगाते हैं। ये निष्कर्ष थार रेगिस्तान में आधुनिक नदी मार्गों के साथ घग्गर हकरा नदी के सूखे मार्ग में गतिविधियों के लिए मौजूदा साक्ष्य से भी पहले के समय की ओर इशारा करते हैं। में मानव गतिविधि के लिए साक्ष्य। परिणामों ने संकेत दिया कि नाल ग्राम में नदी की सबसे मजबूत गतिविधि लगभग एक सौ बहत्तर और एक सौ चालीस हजार साल पहले हुई थी, उस समय जब मानसून इस क्षेत्र में आज की तुलना में बहुत कमजोर था। नदी की गतिविधि पचानवे से अठहत्तर हजार साल पहले इस स्थान पर जारी रही। महत्वपूर्ण जानकारी। थार रेगिस्तान। थार रेगिस्तान, जिसे ग्रेट इंडियन डेजर्ट के रूप में भी जाना जाता है, भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिमी भाग में एक बड़ा शुष्क क्षेत्र है। यह भारत और पाकिस्तान के बीच एक प्राकृतिक सीमा बनाता है। थार रेगिस्तान उत्तर पूर्व में अरावली पहाड़ियों तट के साथ ग्रेट रन ऑफ कच्छ और पश्चिम और उत्तर पश्चिम में सिंधु नदी के जलोढ़ मैदानों के बीच फैला हुआ है। थार मरुस्थल का लगभग पिचासी प्रतिशत भारत के भीतर स्थित है और शेष पंद्रह प्रतिशत पाकिस्तान में है। रेगिस्तान का साठ प्रतिशत से अधिक भारतीय राज्य राजस्थान में है और यह गुजरात, पंजाब तथा हरियाणा राज्यों में फैला हुआ है। पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के भीतर थार चोलिस्तान रेगिस्तान के रूप में फैला हुआ है।